आज के क्लास में हम लोग सीखने वाले हैं किसी भी बार या रॉड में टोटल एलोंगेशन या डिफॉर्मेशन कैसे निकालते हैं। इसके लिए एक मैं एक रॉड लिया हूँ ए बी, इसमें मैं equal and opposite tensile load P लगाया हूँ। अब इसमें टेंसाइल लोड लग रहा है तो एक दूसरे को खींचेगा ये, खींचने के बाद, खिंचाने के बाद ये क्या हो जाता है, इसका लेंथ थोड़ा बढ़ जाएगा, बढ़ गया यहाँ पे, ठीक है। तो पहले लेंथ कितना था, ओरिजिनल लेंथ एल, अब इसका लेंथ कितना हो गया, एल प्लस डेल्टा एल। तो ये जो डेल्टा एल है यही क्या कहलाता है, total elongation of the bar. अब इस रॉड के लिए टोटल एलोंगेशन कैसे निकलेगा, इसके लिए हमने पढ़ा था स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेन के प्रोपोर्शनल होता है अकॉर्डिंग टू हुक्स लॉ। इस प्रोपोर्शनलिटी को हटाने के लिए हम एक कांस्टेंट लगाते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, यंग मॉडुलस या मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। स्ट्रेस क्या होता है हमको पता है, लोड अपॉन एरिया होता है। और स्ट्रेन क्या होता है, change in length upon original length. यहाँ पे पुट कर देते हैं वैल्यू को, तो हो जाएगा P upon A E, strain क्या हो गया, डेल्टा एल अपॉन एल। हमको यहाँ पे टोटल डिफॉर्मेशन निकालना है तो डेल्टा एल क्या हो जाएगा, P L upon A E. अब यूनिट, हर क्वेश्चन में हमको यही फॉर्मूला काम आने वाला है और ये इम्पोर्टेंट फॉर्मूला है। एसएससी के एग्जाम में कई बार इसको डायरेक्टली पूछा है और सिंपल न्यूमेरिकल दिया रहता है जिसमें पी का वैल्यू दिया रहेगा, लेंथ का वैल्यू दिया रहेगा, एरिया का वैल्यू दिया रहेगा, डेल्टा एल निकालने बोलेगा और ई का वैल्यू दिया रहेगा। अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है इसमें यूनिट। यूनिट क्या क्या होना चाहिए, तो पी का यूनिट होना चाहिए न्यूटन, एल का यूनिट होना चाहिए एम एम में होना चाहिए, एरिया होना चाहिए एम एम स्क्वायर में, और ई होना चाहिए न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में। एक और रिलेशन याद रखना है इसमें, हमेशा काम आएगा। एक गीगा पास्कल इक्वल टू होता है दस की घात नौ पास्कल या दस की घात तीन मेगा पास्कल, और एक मेगा पास्कल को ही हम एक न्यूटन पर एम एम स्क्वायर बोलते हैं। तो एक गीगा पास्कल इक्वल टू कितना हो गया, ten to the power three newton पर एम एम स्क्वायर। ये रिलेशन बहुत काम आने वाला है। देखो हमको ई भी न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में चाहिए। इस वैल्यू को यहाँ पे पुट करने के बाद हमारा डेल्टा एल किसमें आएगा, डेल्टा एल भी आएगा हमारा एम एम में। ये यूनिट बैलेंस है, इसको याद रखना है। अगर यूनिट थोड़ा सा भी तुमने एम एम की जगह मीटर ले लिया तो पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा, तो इस चीज़ को ध्यान रखना है। पहला गलती यहाँ पे होता है, यहाँ पे लिख के रख लो कि यहाँ पे यूनिट चेक करना है।
उसके बाद हम एक न्यूमेरिकल करते हैं। ये टेन मार्क्स का न्यूमेरिकल है। C S V T U के एग्ज़ाम में तीन से चार बार आ चुका है और इसी टाइप का दो क्वेश्चन और है जो चार से पाँच बार आ चुका है। क्वेश्चन को पढ़ते हैं। ए स्टील बार, देखो एक बार जो दिया हुआ है ये बार, ये कौन सा बार है? स्टील बार है। इसका एरिया दिया हुआ है छः सौ M M square cross section. तो गिवन में क्या है? गिवन में है इसका एरिया छः सौ M M square cross section, सबका एरिया दिया हुआ है। Is carrying load है सोन फिगर, ये क्या बोल रहा है? ये जो बार है ये लोड कैरिंग किया हुआ है, ठीक है। वो दिख रहा है जैसे नब्बे किलो न्यूटन दिख रहा है, बीस किलो न्यूटन, तीस किलो न्यूटन, चालीस kilo newton. Determine the elongation of the bar, यहाँ पे क्या है, इलोंगेशन ऑफ the बार निकालने बोल रहा है, मतलब इस बार में टोटल एलोंगेशन या टोटल डिफॉर्मेशन, ठीक है, टोटल डिफॉर्मेशन कितना हो रहा है उसको निकालना है। हमको पता है ये क्या होता है, डेल्टा एल टोटल, ठीक। और क्या दिया है, ई दिया है स्टील के लिए, क्योंकि ये स्टील बार है तो इसके स्टील के लिए देखो 200 गीगा पास्कल दिया हुआ है। ई का वैल्यू कितना है, 200 गीगा पास्कल। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का सबसे इजी मेथड है सेक्शन मेथड, मैं उसको अभी बता रहा हूँ। इसमें क्या करना है, सबसे पहले इसको ए बी सी डी में डिवाइड कर देना है। अब यहाँ पे देखना है यूनिट, ये नब्बे किलो न्यूटन है, ये मीटर में दिया हुआ है, बाकी ये भी kilo newton, kilo newton, kilo newton. अब इसको मेरे को क्या है, तीन पार्ट दिख रहा है, वन टू थ्री, तीन पार्ट दिख रहा है, एक दो, एक हो गया, दो हो गया, तीन। अब तीनों पार्ट को क्या है, सेपरेट करना है। तो ये पहला पार्ट हो गया, ये दूसरा पार्ट हो गया, ये तीसरा पार्ट हो गया। सबसे पहले मेरे को पहले पार्ट को देखना है और तीसरे पार्ट को देखना है जो लास्ट में है। लास्ट में क्या है, जो फर्स्ट और लास्ट में है। फर्स्ट में क्या है, ए बी है, और लास्ट में क्या है, सी डी है। अब फर्स्ट में देखो ए बी है, ए बी में कितना लोड लग रहा है, नब्बे किलो न्यूटन। तो हमको पता है ये इक्वल एंड अपोजिट लोड लगता है, तो ये भी कितना हो जाएगा, नब्बे किलो न्यूटन। उसके बाद किसको देखना है, ये फर्स्ट हो गया और लास्ट हो गया। लास्ट में क्या है, सी डी है। सी डी को देखना है तो सी डी में लास्ट में कितना लग रहा है लोड, चालीस किलो न्यूटन लग रहा है, तो इधर भी इक्वल एंड अपोजिट में क्या आ जाएगा, चालीस किलो न्यूटन। यहाँ तक क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत ईजी है। सबसे मेन चीज़ है इसमें कितना लोड लगेगा, पार्ट टू में कितना लोड लगेगा। तो इसको निकालने के लिए मैं बहुत आसान तरीका बताता हूँ एक। मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे एक सेक्शन काट देता हूँ। कौन से पार्ट में निकालना है मेरे को, पार्ट बी सी में निकालना है। तो मैं सेक्शन कहाँ पे काटूँगा, बी सी में ही काटूँगा, है ना। ये हो गया बी सी हो गया, ये है सी डी। मैं सेक्शन कहाँ पे काटूँगा, बी सी पे ही काटूँगा। अब देखो मैं सेक्शन काट रहा हूँ यहाँ पे, ऊपर डायग्राम में देखो, ठीक, ये हो गया एक्स एक्स सेक्शन। अब इस सेक्शन को मैं यहाँ पे बनाता हूँ और डायग्राम को बनाता हूँ, इस पार्ट को बना रहा हूँ मैं। ये हो गया सी, ये हो गया डी, ये हो गया एक्स एक्स, ठीक है। अब हमको यहाँ पे कितना लोड लग रहा है, यहाँ पे लग रहा है तीस, यहाँ पे लग रहा है तीस, और यहाँ पे कितना लग रहा है, चालीस लग रहा है, ठीक है। सेक्शन जहाँ पे काटेंगे वहाँ पे रिएक्शन आएगा। मान लेता हूँ मैं रिएक्शन इधर लगा रहा हूँ आर, ये क्या हो जाएगा बी सी, ठीक है। इसका डायरेक्शन देखो, इसका डायरेक्शन मैं इधर लगाया हूँ, ठीक है। मतलब इस बी सी पार्ट में मैं क्या एज्यूम कर रहा हूँ कि इसमें टेंशन है अभी, ठीक, इसमें क्या है, टेंशन है, ऐसा एज्यूम कर रहा हूँ। अब हम, हमको पता है मैकेनिक्स में क्या पढ़े हम लोग, sigma F X equal to zero पढ़े हैं। जितना फोर्स एक्स डायरेक्शन में है उसका सम क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। और साइन कन्वेंशन भी पढ़े इसमें हम लोग, इस साइड वाले को प्लस लेते हैं, है ना, वाई में इधर वाले को निगेटिव लेते हैं। अगर फोर्स का बात कर रहे हैं हम लोग, ये फोर्स के लिए है, ठीक है। तो देखो इधर क्या है, प्लस चालीस है और प्लस तीस है, है ना। इसको सॉल्व करेंगे तो प्लस चालीस हुआ और ये प्लस तीस हुआ, और ये इस साइड है, इस साइड वाले को क्या लेना है हमको, निगेटिव लेना है, तो हो जाएगा minus R B C equal to zero. तो इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, आर बी सी को सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, आर बी सी इधर ले जाते हैं तो R B C equal to क्या आएगा, सत्तर आएगा, चालीस प्लस तीस सत्तर, तो ये हो जाएगा आर बी सी का वैल्यू सत्तर। अब देखो ये पॉजिटिव आया है, प्लस सत्तर आया है, है ना, पॉजिटिव आया है मतलब हमने जो साइन लिया है वो क्या है, सही लिया है। तो हम अब क्या करेंगे, यहाँ पे इसका वैल्यू पुट कर देंगे। इसको रफ में भी दिखा सकते हो, लेकिन इसको यहीं पे दिखाओ तुम, जहाँ पे तुम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो कि ये आर बी सी का वैल्यू सत्तर कैसे आया, उसको भी दिखाना ज़रूरी है, तब तुमको दस नंबर का पूरा मार्क्स मिलेगा, इसमें टेन मार्क्स पूरा मिल जाएगा। तो हमको अब तीनों लोड पता चल गया, ए बी का, बी सी का, सी डी का, ठीक है। अब ये सिंपल क्वेश्चन हो गया जो अभी हमने पहले सॉल्व किया था।
अभी हमने डेल्टा एल निकाला था ना भाई, ये देखो इसी ऐसी क्वेश्चन हो गया, वो सेम क्वेश्चन हो गया है ना। अब इसको क्या करना है, हमको तीनों पार्ट को अलग अलग सॉल्व करना है, बस तीनों पार्ट के लिए डेल्टा एल निकालना है। अब हमको पता है total elongation of the bar कितना होगा, वो होगा delta L total equal to, अभी तीन पार्ट में है, A B B C C D, ठीक। हाँ, इसमें एक चीज़ और याद रखना है, यहीं पे बता देता हूँ। देखो इसमें टेंशन लग रहा है, दोनों का डायरेक्शन इधर है, इसमें भी डायरेक्शन इधर है तो इसमें भी टेंशन लग रहा है, इसमें भी डायरेक्शन इधर है तो इसमें भी टेंशन लग रहा है, तो तीनों में टेंशन लग रहा है, ठीक है। अब क्या करने का, total elongation of the bar क्या होता है, delta L total equal to delta delta L A B plus B C plus C D, ठीक। और हमको पता है एलोंगेशन ऑफ the बार अभी निकाले थे थोड़ी देर पहले, पेज नंबर वन में जो है delta L equal to P L upon A E है। साथ ही साथ इसका यूनिट भी हमको मैंने अभी तुमको बताया था यूनिट क्या लेना है इसका, ठीक। अब ए बी के लिए क्या हो जाएगा formula, P L upon A E, सबका अलग अलग है ये, सबके लिए अलग अलग निकल जाएगा। इसके लिए पी, ए बी के लिए पी हो जाएगा ये, है ना, एल हो जाएगा ये, ये मीटर में है और ठीक, एरिया कॉमन है सबका, इस क्वेश्चन में एक ही एरिया दिया है, कॉमन एरिया है सबका, और ई का वैल्यू भी कॉमन है। ए बी के लिए निकाल लेंगे, ऐसे बी सी के लिए निकाल लेंगे, ऐसे सी डी के लिए निकाल लेंगे। पी का वैल्यू दिया है, एल का वैल्यू दिया है, ए का वैल्यू दिया है, ई का वैल्यू दिया है। इतना निकालने के बाद हमको क्या करना है, ये जो फॉर्मूला दिख रहा है total elongation of the bar, इसमें पुट करना है। पुट करने के बाद हमको कैसे दिखेगा ये P L A B P C C D, ठीक है। अब मैं क्या करूँ, देखो सबसे इम्पोर्टेंट है यूनिट बैलेंस करना। देखो ए बी सेक्शन में, ए बी सेक्शन का मैं डायग्राम बना देता हूँ, एक का बना देता हूँ, बाकी का तुम लोग को खुद से करना है। ये नब्बे हो गया, ये नब्बे हो गया, ये जीरो पॉइंट सेवन फाइव था, इसका एरिया दिया था छः सौ, एरिया छः सौ और ई एरिया दिया था इसका छः सौ एम एम स्क्वायर, एरिया सबके लिए कॉमन है, और ई दिया था दो सौ गीगा पास्कल। तो मैं ए बी के लिए सॉल्व कर रहा हूँ, तो ए का वैल्यू देखो P L upon A E, तो पी का वैल्यू न्यूटन में रखना है हमको, तो देखो 90 किलो न्यूटन था तो न्यूटन में कितना हो जाएगा 90 into ten to the power three newton. L का वैल्यू एम एम में रखना है, यहाँ पे मीटर में दिया है तो zero point seven five into ten to the power three, एक मीटर बराबर दस की घात तीन एम एम।
और एरिया छः सौ एम एम स्क्वायर दिया है और ई का वैल्यू दिया है दो सौ गीगा पास्कल। तो अभी बताया था इसको न्यूटन पर एम एम में लिखना है तो कैसे करेंगे, two hundred into ten to the power three newton per M M square. तो यहाँ पे ये हो गया, यूनिट बैलेंस भी हो गया। ऐसे बी सी पार्ट पे करना है, सी डी पार्ट पे करना है। इसको अब सॉल्व करना है कैलकुलेटर से। अब कैलकुलेटर से सॉल्व करना है, बहुत सावधानी से सॉल्व करना है, गलत नहीं होना चाहिए। सॉल्व करने के बाद हमारे पास ये वैल्यू आता है plus one point three nine five M M. देखो बताया था डेल्टा एल का वैल्यू कितने में आएगा, एम एम में आएगा। अब यहाँ पे देखेंगे ये प्लस आ रहा है, पॉजिटिव मतलब क्या हो रहा है, रॉड ऐसा था, खिंचाने के बाद कैसे हो जा रहा है, रॉड खिंचाने के बाद ऐसे हो जा रहा है, मतलब इसका लेंथ क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। ये टेन मार्क्स का क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत और एकदम सावधानी से करना है इसको, कहाँ कहाँ पे गलती होता है उसको भी बताया हूँ। सबसे पहले गलती होता है जब उसको हम लोग तीन सेक्शन, तीन भाग में बांटते हैं तब, उसके बाद होता है यूनिट में, तो ये सब चीज़ को ध्यान में रखना है। उसके बाद एक और क्वेश्चन है जो टेन मार्क्स का है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी दो तीन बार आ चुका है। इसमें भी सेम काम करना है। इसमें क्या दिया है, ब्रास का रॉड दिया है, ठीक है, ब्रास का रॉड दिया है, उसका एरिया दिया है एक हज़ार एम एम स्क्वायर और यंग मॉडुलस दिया है हंड्रेड गीगा पास्कल। यहाँ पे पचास किलो न्यूटन लग रहा है, यहाँ पे दस किलो न्यूटन है।